राम भारत की आत्मा है। राम का विरोध पाकिस्तानी भी नहीं कर सकता कोई। जो सपना महात्मा गांधी ने देखा था वो पूरा होने जा रहा है। राम सबके हैं, सब राम के हैं। 22 जनवरी को घर घर दीप जलें, खुशियां मिठाई बटें, ढोल नगाड़े बजें, रामधुन गली गली में हो, राम भजन हो, संकीर्तन हो, रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीता राम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मत दे भगवान। राम भारत की आत्मा है। राम के बिना ना तो भारत की कल्पना की जा सकती है और ना जीवन की कल्पना की जा सकती है। राम का विरोध पाकिस्तानी भी नहीं कर सकता कोई, तो राम का विरोध हिंदुस्तानी कैसे कर सकता है? रोम रोम में राम है। और ये परम सौभाग्य का विषय है कि भगवान श्री राम की जन्मभूमि के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है 22 जनवरी को। महात्मा गांधी ने राम राज्य का सपना देखा था। जो सपना महात्मा गांधी ने देखा था वो पूरा होने जा रहा है। भगवान राम का जो अवतरण है वो रामनवमी के दिन है, लेकिन 22 जनवरी को राम राज्य की पुनर्स्थापना का दिन है। मैं पूरे भारत को इस राम राज्य की पुनर्स्थापना की बधाई देना चाहता हूं। और राम सबके हैं, सब राम के हैं। इसलिए राम को किसी एक राज्य, किसी एक वर्ग, किसी एक जाति, किसी एक धर्म तक सीमित नहीं किया जा सकता है। राम किसी एक पार्टी के नहीं है, राम सबके हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, सिया राम मैं सब जग जानी, करऊ प्रणाम जोर जुग पानी। तो 22 जनवरी को घर घर दीप जलें, खुशियां मिठाई बटें, ढोल नगाड़े बजें, रामधुन गली गली में हो, राम भजन हो, संकीर्तन हो, रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीता राम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मत दे भगवान।